हाय फ्रेंड्स, Photo Pathshala में आपका स्वागत है। जब हम लोग कोई glossy product शूट करते हैं और उसमें सॉफ्ट बॉक्स की लाइट डालते हैं तो जो रिफ्लेक्शन आता है वो बहुत ही ज़्यादा आ जाता है, बहुत ही ब्राइट वाइब्रेंट रिफ्लेक्शन आ जाता है। तो आज के इस चैप्टर में हम लोग एक तो उसको रिफ्लेक्शन को किस तरह से कंट्रोल करना है, मिनिमाइज़ करना है, और दूसरा हम लोग देखेंगे कि उस रिफ्लेक्शन को हम लोग किस तरह से एक स्मूथ ग्रेडियंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये आ गया अपना product, camera, single lights, light है एक स्ट्रिप बॉक्स में। लाइट को मैंने product के राइट साइड पे रखा हुआ है और जैसे ज़रूरत पड़ेगी हम लोग बाकी लाइट्स ऐड करते जाएंगे। चलिए एक शॉट लेते हैं। अब आप शॉट में देख सकते हैं यहाँ पे पूरा रिफ्लेक्शन आ रहा है जो कि स्ट्रिप बॉक्स का एज it is product में रिफ्लेक्ट कर रहा है। चलिए उसको रिड्यूस करते हैं। रिड्यूस करने के लिए मैं एक ट्रेसिंग पेपर लगाऊंगा। ये ट्रेसिंग पेपर आ गया, इसके पीछे लाइट है अपना। मैं आपको लाइट का प्लेसमेंट दिखा देता हूँ किस तरह से है। तो ये जो लाइट और ट्रेसिंग पेपर का प्लेसमेंट है कुछ इस तरह से है। लाइट जो है एक साइड से एक एज से ट्रेसिंग पेपर पे टच हो रही है और दूसरी तरफ से थोड़ा दूर है। जहाँ से टच हो रही है वहाँ पे लाइट ज़्यादा पड़ेगी ऑफ कोर्स, और जैसे जैसे दूर होती जा रही है लाइट, यहाँ पे भी लाइट कम होती जा रही है। तो उसकी वजह से ग्रेडियंट क्रिएट हो रहा है ट्रेसिंग पेपर के ऊपर, और सेम ग्रेडियंट यहाँ product के ऊपर अपना रिफ्लेक्ट होगा यहाँ पर। चलिए एक शॉट लेते हैं। देखिए किस तरह से अपने product के ऊपर ये ग्रेडियंट आ गया है। ये अपनी दूसरी लाइट आ गई है, एक शॉट लेके देखते हैं। अब ये दूसरी लाइट का भी आप देख सकते हैं, इस साइड काफ़ी हार्श रिफ्लेक्शन आ रहा है। चलिए एक और ट्रेसिंग पेपर यूज़ करते हैं उसके लिए। अब ये सेकेंड लाइट की प्लेसमेंट भी मैंने ऐसे कर दी है, यहाँ से ट्रेसिंग पेपर पे टच हो रही है एंड then उससे दूर हो रही है। सो इससे इस तरह से ग्रेडियंट बनेगा जो अपने product पे यहाँ से रिफ्लेक्ट करेगा। एक शॉट लेते हैं, देखिए ग्रेडियंट आ गया अपना। अब इसके लिए थर्ड लाइट इंट्रोड्यूस करते हैं बैकग्राउंड के लिए। ये अपनी थर्ड लाइट यहाँ पर आ गई जो कि एक सर्कल ग्रेडियंट बना रही है। अब इसके ऊपर जो लगा हुआ है ये 30 डिग्री इसका हनीकॉम्ब ग्रिड लगा हुआ है, उसकी वजह से ही ये ग्रेडियंट में सर्कल आ रहा है। चलिए एक शॉट लेते हैं।
शॉट अच्छा है, लेकिन मैं चाहता हूँ ये जो अपना ग्रेडियंट है ये थोड़ा नीचे हो। उसके लिए इस लाइट को मैं थोड़ा सा डायरेक्शन नीचे कर देता हूँ। चलिए एक शॉट लेते हैं। शॉट काफ़ी अच्छा आ गया है। अब ये मैंने जेल अटैच कर दिया सो that product के मैचिंग कलर हो जाए अपना। अब जो ये वाला साइड है इसमें मैं थोड़ी सी लाइट को ब्लॉक करने जा रहा हूँ, जिससे एक साइड थोड़ा लाइट हो दूसरी साइड डार्क हो जाए। उसके लिए मैं ये एक कटआउट यूज़ कर रहा हूँ। कुछ इस तरह से प्लेस करता हूँ इसको मैं। अब मैं चाहता हूँ ये जो नीचे का बोर्ड है ये product का जो अपना कलर है उसको थोड़ा मैच करे। उसके लिए हम लोग फोटोशॉप में उसको चेंज करेंगे। तो दोस्तों ये था आज का अपना चैप्टर। आपने देखा किस तरह से हम लोगों ने दोनों साइड से ट्रेसिंग पेपर यूज़ करके अपने product के अराउंड एक ग्रेडियंट क्रिएट किया। I hope ये चैप्टर आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Thank you.